श्रीय आदित्यनात योगी जी से नेवेदन करूँगा कि उ हम सब को अपने प्रेनात मक्षब्दों से संबोधित करें श्रीय योगी आदित्यनात जी आदनिय प्रदान मंत्री जी प्रदेश की मान्ने राज्यपाल श्रीमतियानंदी वेन प्टेल जी मानने रक्षा मंत्री सिरा राजनाज सिंग जी रक्षा राज्य मंत्री मानने सियजय भड़ जी सोक समलगो मद्यम उद्यम विभाग के राज्य मंत्री मानने सिभानु प्रताप परमा जी मानने सांसद स्वन्राग सर्मा जी आज केस राष्ट रक्षा समर्पन परवों में हाँ प्रुपस्तित सभी मान्य जन प्रतनिदिगण रक्षा सिनाओं के सभी अध्यक्सगण रक्षा सचिव समेथ सभी उपस्तित गण मान्य अतितगण उपस्तित मान्य भाव में बीर और विरांगनाओं के सभी जहां से की राणी लक्षमी बाई के त्याग और बेलदान के सभी जन परवों राष्ट रक्षा समर्पन परव क्याज के समारों में आदने प्रधान मंत्री जी का अन्य सभी गणमाने अथितियों का उत्तर प्रदेश सासन की ओर से हिर्दै से स्वागत करता हूं और विनंदन करता हूं आज पुरा देश इस देश के प्रथम स्वातंत्र समर्पन की अमर सेनानी रानी लक्षमी बाई की एक सो तिरानवेवी पावन जेन्दी के कारिकरम को उनकी सौर और गाथा के साथ समर्ण कर रा है हम सब जानते हैं कि 1857 की प्रथम स्वातंत्र समर में विदेशी हुकूमत की चूले हिलाने वाली महरानी लक्षमी बाई के सौर और प्राकरम को सौर गाथा को वो हर भारत्वासी बड़ी सरधा के साथ बड़े सम्मान के साथ समर्ण करता है जिसे मात्ता जनव भूमी और मात्री भूमी के प्रति जिसके मन में थोड़ा भी अन्राग है और मात्री भूमी के प्रति जानी लक्षमी बाई के उस बलड़ान को सदेव समर्ण करते भी उनके प्रति सरधा ब्यक्त करता है और उनका मर्ग वाक्य हम सब के लिए एक मंत्र बन गया जनोंने इसी जहासी में 1857 के पूर्व विदेशी हुकूमत को चुनोदी देते वे कहा था कि मैं अपनी जहासी हरगिज नहीं दूंगी यह आज भी हम सब को माता और मात्री भूमी के प्रति एक नया समर्पन का भाव हम सब के प्रति कि हम सब को ब्यक्त करने के लिए प्रिरित करता है आज जब हम 193 वे पावन जेन्दी पर रानी लक्षमी बाई के इस पावन कारिकरम में हम यहाँ पर रक्सा मंत्राले द्वारा आयुजित कारिकरम में आदने प्रधान मंत्री जी के सानिद्य में इस आयुजन में विभिन प्रियोजनाओं के साथ यहाँ पर समलित हुए हैं मैं अदने प्रधान मंत्री जी का हिर्दे से आवहार व्यक्त करता हूँ कि नोंने उत्तर प्रधेस का यह सोभाग्य है कोई स्वैम भी उत्तर प्रधेस का प्रतनिधित्व करते हैं और देश के अंदर रक्सा छेतर में आत्मनिर भरता के लक्स को प्राप्त करने के लिए जो दो डिफेंस कोरिडोर स्विकर्द के थे और मैंसे एक उत्तर प्रधेस को दिया और आज उत्तर प्रदेश का डिफेंस मैनिफेक्चरिंग कोरिडोर इस दिसा में तेजी के साथ न केवल रक्सा छेतर में भारत की आत्म निर्भरता को बलकि उत्तर प्रदेश में रोजगार और नौकरे की धेर सारी सम्भावनाओं को आगे बढ़ाने का कारे भी कर रहा है मुझे प्रसंता है कि जहासी में 1034 हैक्टियर का लैंड बैंक हमारे पास मौजूद है और जिसमें प्रस्तावी तिमेस अब तक 603 करोड रुपे का हमें प्राप्त हुआ है चित्रकोट में 101 हैक्टियर का कानपुर में 184 हैक्टियर अलीगड में 81 हैक्टियर और लखनों में 80 हैक्टियर अब तक लैंड बैंक के रूप में हम लोगोंने अपने पास सुरक्सित रखा है और मुझे बताते हुए प्रसंता है कि आज यहां पर अभी आदने प्रधान मंत्री जी के करकमलों से भारत डैनेमिक्स लिम्टेट की यहां पर लगभग 400 करोड उपे की पर्योजना की आधार सिला आदने प्रधान मंत्री जी ने रखा है मैं इसके लिए उत्तरप्रदेश डिफेंस मेने फेस्ट करिडोर को डियाडियो के इस प्रोजेक्ट के लिए हिर्दे से आभार बेक्त करता हूँ यहां पर 183 हेक्टियर भोमी हम उत्तरप्रदेश आसन ने भारत डैनेमिक्स लिम्टेट को प्रदान कर दी है विए उसकी सभी प्रकार की डीट की रजिश्टी की सभी प्रकार की कारवाई संपन हो चुकी है और यह कार्य तेजी के साथ आगे वढ़ने का होगा आज का दिवस हम सब के लिए इसलिए भी महत्तुपूर है कि हम सब जानते हैं कि आदनिये प्रधान मंत्री जी ने दुनिया को ग्रीन इनर्जी के छेतर में आगे वड़ने के लिए और पूरी दुनिया को प्रदूशन मुक्त वातावन देने के लिए जिस एक नए अभियान को आगे वड़ाया है जिसका उस्वयम नित्रतों पुरी दुनिया के अंदर कर रहे हैं उत्तर प्रदेश ने उनके नित्रतों में 2017 से अब तक 1440 मेगावाट छमता के सॉलर पावल प्रांट अब तक प्रदेश में कमिशन किये हैं और आज यहां पर प्रदान मंत्री जी ने स्वयम TSDC इंडिया लिम्टेट की भागिदारी से 600 मेगावाट के एक नए सॉलर पावर प्लांट का यहां पर आधार सिला रखी है जो इसी जहांसी जन्पद में स्तापित होगा यहां पर इसके लिए हम लोगोंने पहले से ही 2850 एकड़ भूमी इसके लिए उन्हें आबंटित की है 3000 करोड़ पे से अधिक का निवेस इसमें प्रस्तावित है और लगभग 6000 से अधिक रोजगार की संभावनाएं यहां पर इसके माध्यम से प्राप्त होंगे इसके साथ ही यहां पर आज आधने प्रधान मंत्री जी ने अटल एकता पार्क का भी लोकारपन किया है सरदेव अटल जी उत्तरप्रदेश का प्रतनित्व उन्होंने देश की संसत में किया भारत के बारे में आधने प्रधान मंत्री जी की सोच एक भारत स्रेश्ट भारत किस परिकल्पना को साकार करता हुआ यटल एकता पार्क आज यहां पर आदनिय प्रधान मंत्री जी की स्मार्ट सिटी मिशन का वा पार्ट है जिसमें हमारे सहर भी अब केवल सामान ने बन्यादी सुवधाओं से युक्त न हो बलकि अपने आप में स्मार्ट बने और उस सोच को आगे बढ़ाने के लिए न केवल वहाँ पर अत्याधनिक इंटीग्रेटट ट्रैफिक मैनिस्मेंड सिस्टम हो बलकि वहाँ पर लोगों को एक वन्यादी सुवधाएं भी प्राप्तो हो जिनके लिए सहरी छेतर में एक सामान नागरिक आकर के एक विश्वास के साथ आता है और आज उस्तरबरदेश 17 एसी सीटी को स्मार्ट सीटी की रूप में विक्सित करने का कारे कर रा है उसी स्मार्ट सीटी मिशन के अंतरकत अट़लेग्ता पार्ग का लोकारपन का कारेकरम भी यादने प्रदान मंत्री जीने जासी में अबी यहाँ पर किया है बुंदेल खंड के लिए आज का दिन अत्यंत महतोपूर है महतोपूर इस बात को ले करके एक तरफ बुंदेल खंड के एक छोर पे प्रधान मंतरी जिन्याज जल जीवन मिसन से जुड़े वे प्रधान मंतरी गिर्शी सिचाई योजना से जुड़े वे बड़े बड़े परियोजनाओं का लोकारपन किया है राज्ट को उन्हें समर्पित किया है और आज दूसरी और रक्सा सेना को आत्म निर्भरता के लक्ष को प्राप्त करने के लिए जै ज़वान जै किसान के इस अभ्यान को साकार करने और हर काम देश के नाम इस लक्स को प्राप्त करने की दिसा में आज स्वयम बुंदेलखन की धर्ती पर आकर के उन्होंने सभ्यान को आगे बढ़ाया है मैं इस आउसर पर एक बार फिर से आधनिये प्रधान मंत्री जी का राश्ट रक्सा समर्पन परोपर आजादी के अंबृत महत्सो के इस पावन आउसर पर राश्ट रक्सा समर्पन परोपर के इस आयोजन पर ना जहांसी की रानी लक्समी बाई किस त्याग और बेलदान किस भूमी पर उनके 193 वे पावन जेन्ति पर आधने प्रधान मंत्री जी के प्रति आभार व्यक्ति करते हुए सभी उपस्तित गणमान ने अतिकियों का इतके प्रति हिर्दे से आभार व्यक्ति करते हुए अपनी बाणी को बिनाम देता हूँ धन्यबाद जैहिन माननिय मुखे मंत्री जी अपने संबोधन में राज्चे में जारी विकास परियोचनाओं का विस्ति